नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका महायोग, टीवी चैनल में, दोस्तों सबसे पहले तो महायोग टीवी चैनल जो कोई आप इस वीडियो को देख रहे हैं आपका धन्यवाद देना चाहेगा, जो आपने हमारे धाई लाग सब्सक्राइबर आज हमें अचीव करवा दिय तो आपसे ऐसी ही आप अपनी विश्वास संपर्क बनाए रखिए, दोस्तों हम आपको इतनी ज्यानवर्धक और अच्छी अच्छी जानकारी आपके लिए लाते रहेंगे, ऐसे ही तो, दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ महाशिवरात्री की एक विशेश उप हिंदू धर्म में भगवान भोलेनात की पूजा का विशेश महत्व होता है, उन्हें दयालू और कृपालू भगवान माना जाता है, जिनकी प्रतिष्ठा बहुत उच्छ है, वे एक लोटे के जल से भी संतुष्ट हो जाते हैं, महाशिवरात्री शिव भक्तों के पूर्ण त्योहारों में से एक है, इस पर्व पर भगवान शंकर की विशेश पूजा और अर्चना की जाती है, और भक्त वरत और पूजन के साथ इसे धूमधाम से मनाते हैं दोस्तों, यह भी माना जाता है कि जो महाशिवरात्री होती है इस दिन, यानि या आपकी कोई म मन कर चलिए, भोले नात की कृपा पाने का हम एक आपको अचू कुपाय भी बताएंगे, चलिए, आगे जान लेते हैं हिंदू पंचांग के अनुसार, साल में दो बार महाशिवरात्री पर्व मनाया जाता है, पहली महाशिवरात्री, फालगुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुरदशी को आती है और दूसरी महाशिवरात्री श्रावण माह के कृष्ण पक्ष की चतुरदशी को मनाय जाती है, दोनों महाशिवरात्री पर्व बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, फालगुन मास में मनाय जाने वाली महाशिवरात्री के संदर्भ में कई मान्यताएं भी प्रचलित हैं इस दिन विधिवत भगवान शिव की पूजा करने से सोखी विवाही जीवन की प्राप्ति होती है और सौभाग्य की काम ना की जाती है जानिये 2026 में महाशिवरात्री कब मनाई जाएगी और महाशिवरात्री 2024 की थी दोस्तों जो महाशिवरात्री का होता है दोस्तों ये पर्व भगवान भोले नाथ की भक्तों के लिए सबसे बड़ा पर्व माना जाता है दोस्तों और आपको बता दें कि साल 2024 में महाशिवरात्री आठ मार्च शुक्रवार को मनाई जाएगी ये महाशिवरात्री फालगुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर महाशिवरात्री की पूजा की तिथी और महत्व के बारे में महाशिवरात्री 2024 की तारीख और पूजा समय महाशिवरात्री 2024 डेट और पूजा टाइम महाशिवरात्री के अवसर पर दिन के चार प्रहरों में पूजा की जाती है निमनलिखित है महा शिवरात्री 2024 की तारीक और पूजा का समय दोस्तों आगे जानकारी बताने से पहले महा योग भी चैनल की इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें लाइक करें जिससे हर एक भारतिय नागरिक तक यह वीडियो पहुँचे और उन्हें भी इसके बारे में संपूर्ण ज्यान की ही प्राप्ती हो दोस्तों आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें चलिए जान लेते हैं फालगुनमास 2024 चतुरदशी तिति की शुरुवात आठ मार्च 2024 अब हमने आपको टाइम बता दिया है अब हम आपको यह भी बता देते हैं कि आप अपनी राशी को हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर डाल दे क्योंकि हम राशी से जुड़े आपका भाग्य भी बताते हैं और आपकी भाग्य में चल रही परिशानियों को दूर करने के लिए बहुत सारे उपाय भी बता चुके हैं और अभी भी हम आपकी जो आपकी राशे है उसके अनुसार आपको कुछ ऐसा उपाय भी बता सकते हैं दोस्तों अब जान लेते हैं कि ऐसा कौन सा उपाय करना चाहिए, हमें जो शिवरात्री की रात्री को ही आपको करना है वह भी हम आपको बताते हैं, उससे पहले जान लेते हैं। शिवरात्री महाशिवरात्री का महत्व और मनाने का कारण फालगुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुरदशी को महाशिवरात्री का उत्सव मनाया जाता है। ये दिन शिव और शक्ती के मिलन का संकेत होता है। रात्री के चार प्रहरों में भगवान शिव की पूजा करने से स सारी इच्छाएं पूर्ण होती हैं और सब ही संकट दूर होते हैं दोस्तों, अब हम बता देते हैं, वह एक कौन सा उपाय है। जी उपाय से आपकी जो मनोकामना है या आपकी जो भी इच्छा है उसे आप बड़े ही आसानी से पूर्ण कर सकते हैं। आप अपनी मनोकामना को पूर्ण कर सकती हैं या फिर यह भी के लीजिये या आपके घर में कोई दवाईदारू नहीं लग रही है यानि कि कोई बीमार है या फिर जो भी आपके घर में पैसे की समस्या है इस उपाय को करने की मात्रा ही आप साथ से छे दिन में ही देख लेना है और आपको बता दे कि इस वीडियो को अंत में छोड़ करना जाए क्योंकि अधूरा ग्यान हमेशा ही खतरनाक साबित होता है दोस्तों इसलिए इस वीडियो को थोड़ा सा और देख ले क्योंकि हम वह उपाय भी अब आपको बताने वाले हैं कि महाशिवरात्री के दिन आपको कौन-कौन से उपाय कर लेने हैं जिससे आपकी जो मनोकामना है या जो इच्छा है आपकी जो भी कोई मनोकामना है आपकी शादी या विवाह की कोई नहीं हो रहा है या आपकी जो भी कष्ट समस्या विपदा आप पर आ रही है वह चुटकियों में दूर हो दोस्तों महायोग टीवी चैनल का विश्वास कीजिए क्योंकि ये ब्रह्मांड पूरा का पूरा विश्वास से ही ठिका हुआ है तो चलिए हम वह उपाय बताते हैं आपको क्या करना है सबसे पहले आपको बेलपत्र को आपके घर के आसपास कहीं भी जहां बेलपत्र का एक पेड़ खड़ा हो वहाँ पर चले जाना है और बेलपत्र वहां से आपको जैश्री कृष्णा बोलते हुए आपको बेलपत्र को तोड़ लेना है और बेलपत्र ऐसा होना दोस्तों चाहिए कि वह काटा फैदा ना हो, बेल पत्र बिलकुल साफ और अच्छा होना चाहिए, बेल पत्र को तोड़ने के बाद आपको आगे क्या करना है, उसे साफ पानी या फिर आप गंगा जल से साफ करने दोस्तों बेल पत्र पर किसी भी प्रकार की गंदगी नहीं होनी चाहिए और दोस्तों इसके बाद आपको क्या करना है आपके जो सबसे पास में महादेव का मंदिर हो भगवान शिव का मंदिर हो जहां पर मापार्वती की पूजा भी की जाती हो यानि कि मा गौरी की पूजा वहां पर की जाती हो दोस्तों आपको ऐसा मंदिर हम आपके आसपास ही कहीं न कहीं जरूर होगा दोस्तों क्योंकि हर किसी के घर के आसपास भगवान शिव का भगवान भोलेनाथ का मंदिर अवश्य ही मिल जाता है वहां पर जय भोले नाथ अवश्य लिखें। दोस्तों मंत्र आपको ऐसे बोलना है कि हे भोले नाथ आपको यह दो बार बोल लेना है हे भोले नाथ यह बोलने के बाद आपको क्या करना है कि अपनी जो भी आपकी मनोकामना है उसे भगवान भोले नाथ के सामने ही आपको बोलना है कि है भोले नाथ मेरी यह मनोकामना को आप पूर्ण कीजिये और आप इसको भगवान शिव को बोलते हुए आपको आगे क्या करना है। करते वक्त यह अवश्य ध्यान रखें कि आप यह जो आपको मैं उपाय बता रहा हूँ वह शाम की छह दियोन तक अवश्य ही करनी क्योंकि तभी इससे लाब ही लाब हो सकता है। को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप इस वीडियो को जरूर शेयर करें। धोस्तों, यह उपाय हम भी अवश्य करते हैं और हमारी हर एक मनो कामना इसे पूर्ण होती है। Ora Color Karuna और लाखों, करोडों व्यक्तियों की इस उपाय से हर एक मनो कामना अभी तक पूर्ण हुई है